अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बना रहे हैं Fried rice. इसके लिए मैंने ये वेजीज कट करी हैं राइस के लिए और बहुत मुश्किल से कट करी है। ये कैप्सिकम हमने तीन चार लिए हैं और हमारे पास कैरेट भी हमने जूलियन कट करा और ये हमने सॉस के लिए भी कुछ वेजीज काटी हैं डाइसेस में। ये देखिए आप, सबसे पहले आते हैं हम Fried rice के लिए। इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ रख दिए। इसके लिए हमको सबसे पहले चाहिए थ्री एंड हाफ ग्लास हमारे पास राइस है, या डेढ़ किलो के मैक्सिमम है। ये हमारे पास वन टेबल स्पून सॉल्ट है। ये हमारे पास White paper है, दखनी मिर्च हाफ टी स्पून, और ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल लें। ये हमारे पास Black paper है एक टेबल स्पून, और ये हमारे पास एक क्यूब से इसमें दो होते हैं, हम जस्ट वन यूज़ करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास चार अंडे हैं, इसके साथ हमारे पास ये Soya sauce है two tablespoon, vinegar one tablespoon and chilli sauce three tablespoon, ठीक है। थोड़ा स्पाइसी अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैंने Chilli sauce ज़्यादा डाले। ये हमारे पास स्प्रिंग अनियन है, हाफ़ के जी से थोड़ी सी कम है, हरी प्याज, हाँ। और ये हमारे पास कैरेट है, हमने जूलियन कट करा है, ये तीन कैरेट्स थी। ये आधी हमने कैबेज यूज़ करी है, बंद गोभी, और उसके साथ शिमला मिर्च तीन चार, ठीक है। उनको सबको जूलियन कट कर लेना। अब ये मैंने अंडे में थोड़ा सा फूड कलर, सॉल्ट और black pepper half half teaspoon ये मैंने ऐड करा है, जस्ट फॉर फ्लेवर ये मैंने अंडों में ऐड करा है। और इसको अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे, इसको अच्छे से बीट कर लें और उसके बाद इसको स्क्रम्बल करने के लिए पैन में फोर फाइव टेबल स्पून में अंडे हम बना लेंगे, ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं करना है। ये देखें मैंने स्क्रम्बल कर लिया थोड़ा सा, ये देखें अच्छा सा कलर भी आ गया इसमें, या फिर राइस में अच्छा लगेगा। अब हम वेजीज़ की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम कैरेट डालेंगे क्योंकि कैरेट को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो सबसे पहले जस्ट सिर्फ पैन में हमने दो तीन टेबल स्पून ऑयल डाल के कैरेट डाल देनी है। इसको हमने तेज़ आंच पे, सारी वेजीज़ को हमने तेज़ आंच पे ही बनाना है, हल्की आंच पे नहीं बनाना है। देखें ये दो मिनट में ही इसका कलर थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा। कोई भी वेजीज सॉफ्ट नहीं पड़नी चाहिए। हमने यहाँ शिमला मिर्च और हरी प्याज इसमें ऐड कर दिए, इनको मिक्सअप करेंगे, ये देखें अच्छे से। फिर इसमें हम vinegar, chilli sauce and soya sauce तीनों ऐड कर देंगे, मिक्स करेंगे, ये देखें। और तेज़ आंच पे ही पकाना है आपने इसको। अब हमारे पास एक क्यूब था, वो वो भी हमने डाल दिया इसमें, देखिए। और ये सारे स्पाइसेस जो हमारे पास थे, दखनी मिर्च, काली मिर्च और नमक, ये हमने डाल दिया। अब इसके साथ हमने एग भी ऐड कर दिया। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए हमारे पास कुछ ऐसा ही शक्ल आ गई है। अब हमने चूल्हा बंद करना है और कैबेज डालनी है। कैबेज को बिल्कुल भी नहीं पकाना है, इसको हम अब मिक्सअप करेंगे। थोड़ी सी कैबेज ज़्यादा लग रही थी तो मैंने इतनी सी बचा ली है। ये हमारे पास अब ऐसे हो गया है, ये देखें आप, मैं टेस्ट करके देखती हूँ, सॉल्ट बिल्कुल सेट है। अब हमने राइस बॉईल कर लिए थे, ये आधे हमने पतीली में डाले हैं और उसके साथ हम ये अब जो हमारा मिक्सचर रेडी हुआ था हम इसकी तह लगा देंगे। ये देखें, ये आप डाल दीजिए इसमें सारा। तो ये देखिए मैंने ये डाल दिया इसमें, मिक्सर की तह लगा दी और बाकी जो आपके राइस रह गए हैं वो इसके ऊपर आप लगा देंगे। ये देखिए बाकी राइस भी मैंने इसके ऊपर लगा दिया। अब मैंने टू टू थ्री टेबल स्पून इसमें घी डाल के इसको दम पे छोड़ दिया। अब आ जाइए हम सॉस की तरफ चलते हैं। ये सारे हमारे पास shahlik के इंग्रेडिएंट्स हैं। ये हमारे पास हमने सबसे पहले बोनलेस चिकन ले ली है, इसको अच्छे से साफ़ करा के और हमने डाइसेस में ख़ुद ही काटा है घर में। इसको स्मॉल बाइट काट लीजिए आप, चिकन वाले काट के देते हैं तो थोड़ा बड़ा डाइस काट के देते हैं, तो मैंने थोड़ा छोटा डाइस में ही चिकन को काटा है। ये देखिए ये हाफ़ के जी आपके पास चिकन है और इसके साथ हमने लेना है हाफ़ कप हमारे पास टमाटो केचप है, वन टेबल स्पून हमारे पास विनेगर है सिरका, टू टेबल स्पून हमारे पास Soya sauce है और थ्री टेबल स्पून यहाँ पर Chilli sauce है। और यहाँ इसकी वेजीज हैं, ये देखें हमारे पास एक कैरेट है, Capsicum है दो, ये देखिए वन कैरेट है, हमने इसको गोल गोल काट लिया है, इसको डाइसेस में काटा है हमने शिमला मिर्च को। एक टमाटर है, चार पांच हरी मिर्चें हैं और ये स्प्रिंग अनियन के ऊपर की जो प्याज थी मैंने उसको ही डाइसेस में काट के यहाँ पर ये यूज़ करा है। देखिए हमारे पास अब इसकी जो स्पाइसेस हैं, यहाँ पर ये मेरे पास गुड़ है, ये मैं हाँ थोड़ा सा आप छोटा सा पीस गुड़ का यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। ये गुड़ है, इसके साथ ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, हाफ टी स्पून। यहाँ पर हमारे पास Black paper है वन टेबल स्पून, क्रश चिल्ली है वन टीस्पून और सॉल्ट है हमारे पास वन टेबल स्पून। यहाँ हमारे पास पिंक सॉल्ट है, ये थोड़ा आप लोगों को नज़र नहीं इतना सही आ रहा, ये पिंक सॉल्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास सॉस के इंग्रेडिएंट्स हो गए। अब हमने सबसे पहले अपनी वेजीज को स्टफ फ्राई करना है दो मिनट के लिए। एक दो टेबल स्पून ऑयल डाल के हमने अच्छे से इसको स्टफ फ्राई कर लेना है। इसके बाद हमने अब निकाल लेना है इसको। फिर हमने अपनी चिकन को भी थोड़ा हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल के फ्राई कर लेना है हल्का सा। ये देखिए हमारे पास चिकन ऐसा हो जाएगा और वेजीज ऐसी हो जाएंगी।
ये देखिए, हमने चिकन को सबसे पहले उबलते हुए चार ग्लास पानी में हमने अपनी ये चिकन ऐड कर देनी है। ये देखिए चिकन ऐड कर दिए और ये हमारे पास वेजीज हैं। दो तीन मिनट के बाद हमने वेजीज भी ऐड कर देनी है अपनी। अब हम सबसे मेन चीज़ आपको बताने चले, ये सीक्रेट है। ये देखिए, हमने इसमें विनेगर डाला केचप में और इसके साथ हमने इसमें Soya sauce भी ऐड कर दिया इसमें ही। और ये देखिए, Soya sauce हमने ऐड कर दिया और Chilli sauce ऐड कर दिया। इसी के अंदर बाकी जो हमारी स्पाइसेस की प्लेट हमने बनाई थी, इसमें salt, crush chilli, black pepper और गुड़, ये सब हम इसी में ही ऐड कर देंगे। हम सारी इंग्रेडिएंट्स में डाल के अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे और इसको हम साइड पे रख देंगे। ये देखिए, मैं इसको ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, ऐड कर लिए, इनको अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। ये आप हमारा सॉस रेडी हो जाएगा। जब हमारी shahlik की वेजीज डन हो जाएंगी तो हम इसमें ये ऐड कर देंगे। ये देखिए, अच्छा सा मिक्सचर बन जाएगा, आपका गुड़ भी इसमें मेल्ट हो जाएगा। गुड़ ऑप्शनल है, आप चाहें तो चीनी भी यूज़ कर सकते हैं अगर नहीं हो, लेकिन गुड़ से बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। बेस्ट है कि आप यूज़ करें गुड़ ही। ये हमारे पास अब हमने चार टेबल स्पून भर के कॉर्नफ्लावर लिया है, इसका हम मिक्सचर बना लेंगे। ये देखिए, अब हमारा सॉस, इसमें वेजीज हमारी डन हो गई हैं। अब हमने जो सॉस बनाया था सारे स्पाइसेस डाल के हमने ये इसमें ऐड कर दिया। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम थोड़ा सा बॉईल आने पे इस पर कॉर्नफ्लावर ऐड करना शुरू करेंगे। ये देखिए, अब हमने इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। ये हमने पूरा डाल के अच्छे से विस्क कर लिया। इसमें लम्प्स नहीं बनने चाहिए, बहुत जल्दी से आप मिक्सअप करेगा। ये देखें, हमारा सॉस ऑलमोस्ट रेडी है, धुएं उठ रहे हैं, हमारे राइस भी रेडी हो गए। ये देखें, अब हम इनको डिश आउट करते हैं। ये मैंने सॉस अपना निकाला है डिश पे एंड then ये हमारे राइस। आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।
Bye. Bye.